हेलो स्टृरेंड्ट्स आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इंटर नैशनल ओर्गनाजेशन और रिजनल ऑर्गनाजेशन का बहुत ही इंपोर्टन टोपिक एरॉपियन यॉनियन जिसको हम कहते हैं इंटीक्रेशन ओफ यॉरॉप जो यॉरप है वो integrate कैसी होता है by European Union जो यॉरप है जी continent बहुत ही important continent है इसकी starting से हैसे money create होई पड़ी थी तो जो first world war होती है second world war होती है इसमें यॉरप को बहुत ज्यादा loss होता है इस loss को profit में convert करने के लिए it means क्या है जो हमको loss हुए है अब इस loss को हम कैसे अपने demands को meet करें कैसे हम दुबारा से अपनी health money है dominance है वो create करें इसके लिए European Union है इसको establish किया जाता है जो European Union है स्चार्टिक में जे एक community के रूप में सामने आती है और 93 में जाकर European Union है जे form होता है तो पहले हम करते हैं basic information of European Union तो इसकी basic information क्या है जो European Union है वो है क्या इट इस प्लिटिकल एंड एकनोमिक योनियन ओफ 27 member states of Europe continent Europe continent में 40 से भी ज्यादा स्टेट्स है लेकिन जो यॉर्प यॉनियन है यॉनियन क्या है political and economic union of only and only 27 member states पहले इसमें 28 member states थे जो 28 member states है इनकी नेम आप डाइग्राम में देख पा रहे हूं जैसे अस्ट्रिया हो गया Belgium हो गया Poland हो गया France हो गया Germany हो गया नीदर्लेंड हो गया जिब बहुत ही फीमस बहुत ही ज्यादा developed states थी और इसके बाद जो Brexit होता है Brexit 2020 में होता है तो इसमें यह UK है वो disintegrate हो जाता है European Union से बहार नीक जाता है बिटेइन का exit ही Brexit कहलाता है तो अब कितनी states रहे हैं 27 member states जो 27 member states है जे European Union है इसको फॉर्म करते हैं इनकी अपना ही एक फ्लैग है जिसमें ब्लू कलर के फ्लैग में जो स्टार्स हैं वो बने हुए हैं एंड इसकी अपनी क्रंसी है यूरो जो डॉलर से भी आज के टाइम में बहुत मजबूत है तो इसकी अपनी क्रंसी है अपना फ्लैग है तो जे वर्ड लैवल में बहुत ही important role play करता है हम आगे देखेंगे कैसे इसकी nominal GDP है वर्ड में कितना rank है तो जो European Union है इसमें जो political and economic unions हैं जिससे हम integrate हो रहे हैं हमारे trade हैं जिसमें हम tariff को free कर देंगे free trade करेंगे जिससे हम अपनी economies की develop कर पाएं तो पहले जो European community है वो establish होती है 1951 में उसके बाद जो European Union है इसको establish किया जाता है 1st November 1993 by mass rich treaty जो बहुत ही important treaty है तो जो mass rich treaty है हम इसको आने वाले sessions में करेंगे next session में historical background करेंगे कैसे European Union है 1946 से start होती है इस पर discussion और बाद में इसमें European community बनाई जाती है after that economic union establish होता है और उसके बाद Rome की Paris की जो ट्रीटिस होती है and 93 में mass rich treaty होती है जिसके थ्रू European Union है इसको establish किया जाता है तो जो इसका headquarter है वो है Brazil in Belgium Belgium में बहुत ही बड़ी building है जिसको European Union का headquarter कहा जाता है तो जो European Union है इसका economy level पर बहुत ही important role है जो world GDP में बहुत ही important powerful union बनकर आ रही है European Union में जो आज के time में 27 member states है अगर जे अकेले अकेले होती तो जे world GDP इतना contribute नहीं कर पाते जितना अब साथ मिलकर कर पा रहे है तो जो nominal GDP है इसकी nominal GDP कितनी है 17.0 trillion dollar 2021 के according जो world में third number पर आती है and population कितनी है 447 million तो इसके जो European Union की population है 447 million है और जो इसकी GDP value है जे भी बहुत ही जादा 17 trillion dollar है जो इंडिया है अब तक 3 trillion dollar की economy ही बना है हमारा target है 24 तक 5 trillion dollar की economy बनना तो जे 17 trillion dollar की economy बन जाता है तो जो Europe है बहुत ही जादा developed country है इसकी जो HDI value है 0.911 है जो बहुत ही जादा high है तो जे developed countries में आता है इसकी per capita income क्या है 40,995 dollar per capita income है तो जे बहुत ही rich countries का union बनी हुई है इसमें euro zone में है euro zone का meaning क्या हो गया जो European Union है इसकी अपनी जो currency है euro तो उसको कहते है euro union जो 19 member states है वो क्या करते है euro को अपनी prime currency के रूप में adopt करते है as a legal tender money it means क्या हो गया जो अभी transaction होंगी इन 19 countries की transaction euro में होती है so 19 member states of the European Union adopt a euro it is the sign of euro as a their primary currency and जो eight states है वो अपनी जो nation की currency है उसको use करते हैं लेकिन वहां पर भी euro फिर भी चलता है इस तरह euro zone बन जाता है इसकी जो official languages है वो 24 languages है European Union की एंड जो main official languages है वो हैं 3 English French and German जे 3 official main language बन गई जबकि इसकी 24 main language है तो जे होगी basic information of European Union जिनोंने politically economically अपने आपको प्रमोट करने के लिए efforts के हैं आप में एक union बनाई है and area of cooperation जो इसका area of cooperation है वो कौन-कौन से हैं तो जो हम कहते हैं जो European Union member states है इन में free trade क्या जाएगा economic lien होगा जिससी free trade से अपनी economies को develop करना होगा तो इट इंशोर सा free movement of people goods services and capital meaning जो persons हैं उनको एक दूसरी की country में जाने के लिए वीजा के जुरूरत नहीं होती है वहाँ पर free movement of goods होती है सर्फिस होती है capital जिसके लिए इनोंने यूरो को चुना है तो इस तरह वहाँ पर free trade किया जाते है within internal market तो जिए 27 countries में free movement होती है जिससी जे countries अपने आपको growth कर पाई है अपनी हैजमनी को दुबारा से establish कर पाई है जिए बहुत ही ज़्यादा developed countries हैं और जो जे countries हैं जे पूरे वर्ड में सबसे ज़्यादा famous developed continent के रूप में ही सबके सामने आता है it maintain common policies on trade agriculture fisheries regional development economic integration and European monitoring system तो इन 27 countries की common policies भी है trade agriculture fishery के रिगाड तांकि जे अपनी economies की development कर सके इन्होंनी common monitoring system है इसको भी establish किया है तो जो European Union है इसको establish करने के लिए जो founding member nations थे वो कौन कौन से थे जो इसकी foundation होती है तो foundation second world war के बाद जो कॉल्ट एरा था इस कॉल्ट एरा में 1946 में जो योके के Prime Minister है Mr. Churchill वो कहते हैं कि European countries को साथ मिलना चाहिए आपस में integrate होकर उनको अपनी development की regarding सोचना चाहिए तो इसके लिए वो starting से effort करने लग जाते हैं तो 46 से efforts होते हैं एंड इसके बाद 1951 में क्या होता है 18th April 1951 में Treaty of Paris होती है जिसके थुरू क्या किया जाते है यूरॉपियन कॉल एंड स्टेल क्यूमिनेटी है इसको फॉर्म किया जाता है तो जे पहली क्यूमिनेटी इस्टैबलिश के गई जिसमें फ्रे मूव्मेंट ओफ कॉल एंड स्टेल होगी तो बेसिक इंडस्ट्रिस हैं इसको डिवाल करने के लिए एफर्स चार्ट हो जाते हैं बायर ट्रेटी ओफ प्यारिस जिसने यूरॉपियन एकनॉमिक क्यूमिनेटी है इसको बेबाद में इस्टैबलिश किया जाता है जब ट्रेटी ओफ रॉम होती है तो इसके लिए जो स्टार्टिंग मेंबर आते हैं वो आते हैं बेल्जियम, व्यांस, व्यास्टन जर्मनी, इटली, लक्षणबर्ग, एड़ नेदर्लैंड तो जो जे शिक्स कंट्रेश हैं जैसे आप मेंबर में देख रहे हो जो परपल कलर की कंट्रेश हैं जे उरिजिनल कंट्रेश हैं औरिजिनल स्टेट्स का मीनिंग क्या है जो नाइंटीनिट थ्री से पहले आपस में मिल गई थी तो जो जो जे six countries हैं जे वेस्ट यूर्प में हैं तो इसको वेस्टर यूरोपन क्यूमिनीटी वे कहा जाता था तो जे six countries हैं उसके बाद 73 में UK हैं डेनमार्क हैं अधर 過去 हैं से we included हो जाती है इस तरह युडूपन एकोनोमिक क्यूमिनीटी है वह आपस में ट्रेड करना स्टार्ट कर जाती है जिसमें बहुत जादा beshaar और पूलमेंट साथ हो जाती है तो स्टार्टिंग कहांसे होती है इकनोंड क्यूमिनीटी से तो जब 93 है 93 से पहले इसका नाम क्या दिया जाता था EEC European Economic Community और जब 93 में European Union को establish किया जाता है उसके बाद EEC को European Union कहा जाने लगा तो चीह होगे इसके founding member nations Now aims and objectives of European Union जो European Union है इसके main goal क्या है जो aims and objectives है जिसमें जे अपने आपको develop करना चाते है तो जो इनकी objectives है हम इनको four parts में divide कर सकते है First one is re-establishment of European has money First of all European has money है उसको re-establish करना Establish नहीं re-establish करना क्योंकि जब middle era था उसमें भी European है इसकी has money already create होई पड़ी थी तो जो second world war होती है इस time period में इसको बहुत जाद economic loss होते हैं इसलिए इनको दुबारा से अपनी economic position को political position को maintain करना था तो इसलिए इसको कहती है re-establishment of European dominance European has money create करना तो इन्होंने आपस में मिलकर social economic reconstruction की after world war 2 तो इनका जे purpose था कि हम आपस में मिलकर जो हमारी economy है इनको reconstruct करेंगे दुबारा से develop करेंगे इसलिए इन्होंने political integration भी की है जिससे वो आपस में मिलकर काम कर सकते है तो जो European Union है इसकी parliament भी है इस तरह political integration भी साथ में हो जाती है तो इन्होंने क्या किया इन्होंने सब काम की जिससे जी अपनी past glory है इसको दुबारा से re-establish कर सके अपनी economic power को maintain कर सके अपनी tradition के तरू दुबारा से dominant position पर पहुँच सके इन्होंने इसके लिए common, foreign and defense forces है उनको पर पियर किया तो जो European countries थी जो Europe community में आ रही थी इनके लिए common, foreign and defense forces है जेत्यार की जाने लगी थी नमबर टू, establishment of new economic system जो निया economic system है इसको establish किया गया इसके according क्या किया गया इनका objective था to convert Europe into single economic zone मेनि पूरे योरप में जितने भी इसकी member nations या उनका एक single economic zone होना चाहिए जिसमें free movement of good services होगी तो इनों ने single economic zone बना लिया जैसे हम इंडिया की बात करते हैं अगर हम एक state से another state में trade करते हैं वो क्या है? single economic zone के अंडर आता है like this जे भी क्या कहते थे? single economic zone को हम establish करना चाहते हैं इसके लिए जो tariffs हैं इसको remove किया जाएंगे जो export and import custom duties हैं इसको खतम कर दिया गया और इनोंने common policies prepare की agriculture sector की कैसे development हो common labor laws हैं इनके through जो laborers हैं इनकी income को कैसी increase किया जाए? तांकि standard of living है इसको भी increase किया जा सके and common participation for all member states जितनी भी European Union की member states हैं इनकी common participation होने चाहिए तांकि free trade हो economic develop कर सके तो जे new economic system है इसको establish करना चाहते थे third one is establishment of new monetary system जो new monetary system है इसको establish करना भी इसका aim था तांकि जे common currency है उसको provide करा सके पूरे European Union में एक ही currency है उससे trade हो सके तो मिलकर जब जी सभी countries उस currency में अपने goods हैं उनको exchange करेंगी, trade करेंगी तो उसकी value को stable भी रखा जाएगा उसकी dominance को achieve किया जाएगा जैसे USA है उसका dollar की importance है तो इनकी common currency euro है जे भी बहुत ज़्यादा important बन जाती है इन्होंने अपने euro को क्या किया है सबसे ज़्यादा dominant position पर पहुंचाने की efforts किये हैं तो to provide common currency for European nations जिसको हम euro कहते हैं तो यह euro है जे euro euro है इसको establish करते हैं जिसमें वर्ट के बहुत सारी country से euro में trade करना prefer करती है and to establish European Central Bank इन्होंने पूरे European member nations के लिए एक European Central Bank है इसको establish किया है जब covid-19 था तो इस bank की थूँ उन member nations को बहुत ज़्यादा help की गई थी तो इस तरह European Central Bank को establish किया गया to establish economic and financial union साथ में मिलकर financial union and economic union को establish कर सके अगर minor union में 27 nations है इनमें एक nation है उसकी economy डाउन चल रही है तो जै आपस में मिलकर उसको उपर तक लेकर आएंगे आपस में मिलकर develop करेंगे इसलिए economic and financial union को establish करना इनका aim था and last one is economic development तो जिस सबसे primary objective बन जाता है कि हम अपनी economy को develop करें और योरप जे ही तो चाता था कि हमारी economy से वो develop हो सके हैं इसलिए तो उन्होंने European Union है इसको establish किया था तो इसके लिए कहते हैं तो उन्होंने जो standard of living है अपने लोगों का increase करना जे इनका main purpose था इसके लिए उन्होंने free trade है इसको start किया था to provide more opportunities for employment to strengthen social and judicial provisions मेंक employment increase करना अपनी European Union member states इनमे social and judicial provisions के तुरू social security है इसको ensure करना and to provide visa free entry of the citizens जो member nations है इनकी visa free entry है and to encourage tourism तांके tourism के थरू भी इनकी economy develop कर सके तो जे European Union के means and objectives है जिसके थरू European Union है अपनी economy को develop करने की कोशिश करता है तो वे इस हमारे European Union का जो basic introduction है वो complete होते है नेक्स शैशन में करेंगे historical development of European Union होप से क्या आपको जी शैशन अच्छा लगा होगा अगर आपके कोई क्यारी है तो पोस्टेट इंता कमेंट बुक्स और वीडियो अच्छे लगी तो प्लिस लाइक and share with your friends thank you so much and have a nice day